Hello friend, welcome to my YouTube channel health life. Friends, आज हम जानेंगे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी को बढ़ाना कितना मुश्किल है। अगर आपको लग रहा है कि इम्यूनिटी को बढ़ाना असंभव है तो ऐसा नहीं है। क्या ऐसा हो सकता है फ्रेंड्स कि हम बारिश में भींगे लेकिन हमें जुकाम ना हो? हम सर्दी में कैंप लगाए बिना थोड़ी देर बाहर निकल जाए तो भी हमें बुखार ना हो। गर्मियों की दोपहर में अगर बाहर निकलना पड़े तो हमें लूह ना लगे और कोरोना वायरस जैसी महामारी से भी बचे रहें। तो हाँ फ्रेंड्स, ऐसा हो सकता है और उस जड़ी बूटी का नाम है गिलोय। सबसे पहले हम जानेंगे गिलोय क्या है। गिलोय एक बेल है। ये आमतौर पे खाली मैदान, सड़क के किनारे, जंगल, पार्क, बाग बगीचों, पेड़, झाड़ियों और दीवारों पर उगती है। गिलोय का वैज्ञानिक नाम टीनोस्पोरा कार्डिफोलिया है। गिलोय बुखार के लिए रामबाण है। यह इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में काम करता है, इसलिए इसके आयुर्वेदिक गुण के लिए इसे जीवंतिका भी कहा जाता है। आयुर्वेद में इसका इस्तेमाल कई बीमारियों के लिए किया जाता है। बरसात के मौसम में होने वाली वायरल बीमारियों, मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया में गिलोय का सेवन किया जाता है। मच्छर के काटने से होने वाली बीमारियों में यह काफ़ी फायदेमंद है, लेकिन इसका इस्तेमाल कैसे किया जाए, कब खाना चाहिए और खाने का सबसे सही तरीका क्या है, इन तमाम बातों के बारे में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम जानेंगे गिलोय का सेवन कैसे करें। बुखार में गिलोय का सेवन पाउडर, काढ़ा या रस के रूप में किया जा सकता है। इसके पत्ते और तनों को सुखाकर पाउडर बनाया जाता है। इसके अलावा बाजार में गिलोय की गोली भी मिलती है। गिलोय का एक दिन में एक ग्राम से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अब हम जानेंगे फ्रेंड्स कि गिलोय की तासीर कैसी होती है। किसी भी चीज़ का सेवन करने से पहले उससे होने वाले असर और तासीर को जानना बेहद आवश्यक है। ऐसा इसलिए है कि गिलोय का इस्तेमाल हर मौसम के लिए अच्छा नहीं होता। आयुर्वेद में गिलोय की तासीर को बहुत ही गर्म बताया गया है, इसीलिए सर्दी, जुकाम और बुखार में यह लाभकारी है। अब हम जानेंगे गिलोय कब खाना चाहिए। किसी भी बीमारी का दवा खाने से पहले उसके फायदे और नुकसान को जानना बहुत ही ज़रूरी होता है। इसके अलावा किस उम्र में और कितनी मात्रा में इसका सेवन करना चाहिए यह भी मालूम होना चाहिए। इसलिए पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों को गिलोय का सेवन नहीं करना चाहिए। किसी भी चीज़ के फायदों के साथ उसका नुकसान जानना भी बेहद ज़रूरी है। वैसे तो गिलोय का नुकसान ना के बराबर है, लेकिन वहीं कुछ मामलों में इसका सेवन करना काफ़ी नुकसानदायक होता है। ब्लड शुगर कम होने पर गिलोय का नुकसान होते हैं। यदि आपका पाचन क्रिया ठीक नहीं हो रहा है तो भी गिलोय के नुकसान हो सकते हैं। भूलकर भी गिलोय का सेवन गर्भावस्था के दौरान में ना करें। तो फ्रेंड्स, ये थे गिलोय से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। Thanks for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे ऐसे ही नए वीडियो के साथ।